तो मैंने आप सबसे यह पूछना था मेरे को ना कमेंट करके बताना पटना जाने के लिए बेस्ट रूट कौन सा रहेगा तो प्लीज कमेंट करके बतादे ना बाई जो इस लाइन को चलते हैं बिहार वाली साइड को चुपी रात को मुश्किल होती बंदे रोकते वह नहीं आज का लिप्ट देते हैं यह लोग मैंने जाना मैं चलो कोई नहीं आजाओ यार लेजा रात को करते हैं जो जेल में यहां पास में जेल है तो उनकी ब्यूटी ओतिया लगाई है बढ़िया भी है यार और अब भी तक ना हमने है चारसो अठाइस किलोमेटर सफर कर लिया वादता है तो दोस्तों कैसे हैं आप उमीद करता हूँ दोस्तों आप सब ठीक होंगे मैं आपका दोस्त है मराज मैं भी ठीक हो तो स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल ट्रक की रोम है तो आज है टे टू आज चार मई है हमाई दिवाइस फेक्टरी में तेन तारीकों कल जैसा कि आपको पता है कल शाम को हमारी गाड़ी होगी भी थी लोड तो आज भाई दिन दूसरा हो गया तो इन्होंने पेपर न अब भी जागे दिया हमारे को कल से बिल नहीं बढ़े मे पाल्टी ने पेमेट नहीं डाली थी इस करके भाई दिल नहीं बने और पेमेट अभी जाके आई और अब हमारे को पिल मिले हैं अब यहां से निकल है हमारे को बाकी हाइट देख लो भाई आप खुद ही कितनी है चलिए भाई करने जा रहे हैं अपने सफर का आगाज लेक बें बाई सफर शुरूँ कर दोस्तों निकल गया है भाई बेल वेरा मिल गया है अब भी आगे मिलें बिल और निकाली हमने काड़ी अब करती है अपने सफर का आगाज तो भाई मैं आपको बताता चलों इस्ट्रेक्टर जा रहे हैं भाई हम बिहार बिहार की रायदानी पटना पटना के लिए हमने गाड़ी लोड करीब ही है तो फिलाल में सनाम में यहां से निक्प्रा हुआ हुआ है यह भी करनाल वाली सैड को जाना है अमारे को फिलाल वा ओग आपको बताता रहो का मैं अभी आगे जागे पाले जाड़ी में घीजल भी डिलवाना है और ग्रीज भी करवाना है तो चंते भाई याजब आगे देख देगे वी इग्रीज पाड़ा है खाल कि ंपयों नो जगान के आजगा कograf कि को हुआ थे हुआ फेल फेल्थे पंपन्जाब में ये न पंजाब में पंपे ननो पंप मंद भाई वर क्या रेट कहा जो दोले है जान दो, डेंसिटी भी भाई सही है, आड़ सो पची प्लस है डेंसिटी भी, तो अभी हम भाई पंजाम है पड़ता है, समाना जगा, तो हम आए भाई बवानिगड से आगे, हम इदर सको समाना भी यहां से आगे, वो कैथल वाली सेड को जाएंगे, मतलब आगे चिका आओ उस सेड को जाएंगे, जाना तो पहले पातकड़ा को था, लेकिन वो वाला रस्ता बंद बता रहे हैं, जो मैं रूट है, हरे अना पंजाब का बॉर्टर, इस करक्या मिस रूट से आए, तो बीच में गाउं वाला रस्ता भी है, लेकिन में के ऐसा हाईट के साथ दिक्कत ह हो जाती है, अब आकी जो भी होगा, देखा जाएगा भाई, आगे रास्ते में, अब कहीं गाउं में तारब गेरा नहीं हो, मैं लब नीचे, मैं अपनी गाड़ी न टैच हो नीचे ही कहीं, तो चलिए फड़ा पड़ भाई, यहां टेंकी फुल करवाते हैं, और सिधा नि मिलेंगे, कहीं जहां दुकान मिलेगी हमारे को हार शिंगार की, चलिए तेल डलवाते हैं, फिर निकलते हैं, अब भाई बंद कर दे चलें फिर, और साथ में न भाई अपने यूटूब की आईड़ी इधर भी चिपका ली, अगर को इधर आएगा तो भाई यहां पर अब यहां पर चिपका वाली साइड को, तो यहां एक अंकल जी बठाली हम उन्हें, इन्होंने आगे जाना था, मैं कहा चलो आपको भी छोड़ देते हैं, किन दूर हो न अंकल जी यहां से चिका, चिका जहां से विजा, यहां से नमाओ है, अच्छा, तास किलो मेट राके ठीक, ठीक, आपने कहा जाना, नमागाओ, अच्छे जगह कौन सी थी, जहां से बेठे, आप समाना, रात को मुश्किल होती, बंदे रोकते हैं न गाड़ी हां, आज का लिप्ट देते हैं यह लोग, मैं का यार, चाच्चा मेरे पास हाई, भूलते हैं, मैं का चलो, कोई न अच्छा, तो गईस पेवा शहर के अंदर पहुच एवे हमा, फिर हमारा कैफल साइड को जाने का प्लान होगा, एक एंसलाव जा रहे हमें कुरुक्षेतर के लिए, अभी पेवा है, पेवा से मोड़ के वे पुरुक्षेतर ओड़ पागा, तर पुरुक्षेतर ओड़ पा अच्छा, तो दोस्तों मैं अभी आगे पहुच गया हूँ, कुरुक्षेतर, महा बारत का योदुवा था ना, जहां कुरुक्षेतर के पहुच गया हूँ, मैं तो यह अभी शहर पार कर रहे था, हमें यह जो रोड़े सिद्धा, जिट्टी रोड करनाल को जाता है, जो जिट्टी करनाल रोड आता है, मतलब आगे टच होता है, ऐसा बोलना था हमेने, और यह सामने भाई, एटीम, तो कुछ कैश लेने जा रहा हूँ, अपने पाग कैश कुछ भी नहीं, हजार दो जार पर निकाल लेता हूँ, कहीं है, अमर्जनसी में लगेगा, तो चलिए पहले कैश निकालता हूँ, चलिए जी, कैश निकाल के आगया, क्यूंकि आपको बता कहीं जड़त पड़ जाती है, रात को अपने पास, पांस्तो हजार दो जार तक कैश चाहिए, चाहिए, कहीं आ रहा हूँ, अभी तक मेरे को कोई भी नहीं मिला, प्लूइशन सेंटर खुला, आस ऐसी है कि भी आगे चिटी रोड में मिल जाए, करनाल वाडे रस्ते में, फिर करनाल से तो मेरे को ऐसे भी टर्न होई जाना है, तो चलिए भाई, निकलते हैं, आगे देखते हैं, जाए आपको पता, अंदर फॉंड आती है, इतनी गाड़ी की, पुछो मत आप, उपर से इंजन पई बैठे हैं, चलो ये, निकलते हैं भाई, यहां से, तो भाई, अभी निकली रहे थे, वहां से कोई यादा किलोमेटर आगे आके एक पेट्रोल पॉम मिला, इदर साथ मैं, यह जेल है, आई थिंक, जेल कुरुक्षेत्र तो भाई सो रहे थे, तो भाई को उठाया हमने, मैं का भाई उठ जाओ यार, क्योंकि यह जरूरी है, क्योंकि कोई भी काम कच्चा नहीं करना नहीं है, आपको पता, पहला चक्तर है, रास्ते में जा रहे कोई दिक्कत प्रशान प्रशान हो जाते हैं, यूँ यह जरूरी है, जलान इसका की कजार से लिए के 10,000 तक का जलान है, इसका अगर माले प्लिशन ना हो, यह तो शुकर है भाई हो गया, और साथ में ना मेरे को इस पेट्रोल पंप की वीडियो याद आगी, जो यह पेट्रोल पंप है ना, यह आए दे काम जेना, शिन लेवे ओडाया दे रहे, तो यह पीड़ फोड़े ड्यूटी, मतलब मैं अपनी पाड़ी बाशन में अपने बाई को बता रहा हूं, जो यह पेट्रोल पंप है ना, यहां पर कैदी काम करते है, जो जेल में, यहां पास में जेल है, तो उनकी के के लिए यह लोग गाड़ी भी बंद हो गई, यह पांस ात मीट बाद आपने अप गाड़ी बंद हो जाती है, यह टी सी मोडल जितनी गाड़ी है, सब बंद हो जाती है, चलो तो द्वारा से स्टार्ट करते हैं, तो गईस रात के बज़रे हैं, बाई देड़ और इस ट जा तो बाइपास भी सकते थे लेकिन थोड़ा लंबा पड़ रहा था काड़ी ऐसा बंदर को यारी हम भी दिर अंदर को ही आगे शहर होके ही पहले चलते थे मैं आप पुरा चार या पान साल बाद आ रहा हूं इदर को मेरी कंडेक्टरी मालो इस लाइन की है पहले हम कंडेक देने जरूर आई लाव शामली वस मेरट रही है यहां से 60 किलोमेटर देखते हैं करते हैं भड़ा भड़ भाई मेरट अब करा पार आपके जागे हमारे पुर्णायन आ जाए रहा है तो दोस्तों सुबा के बजरे हैं और मैं पहुंच यह हुआ कि मेरट बस सिटी के लिए जा रहे हैं भाई अंदर यहां पाई पास ता देख रहे हैं आप यहां पर तो अभी मुड़ गया हूं में अंदर सिटी वाली साइड के लिए तो मैं अभी टैम से निकल जाओंगा मैंने आपको रोड के लिए निकलना है तो पहले मेरट कर लेता हूं बार आज काफी टैम बाह जा रहा हूं भाई मेरट सिटी में जब दिखाता हूं आपको कुछ को सिटी मेरट कर दो कर दो कि चलो जी चलो गाइस अरे राम तो दोस्तों मेरट कर लिया मैंने पार अब भी मैं हाप पोड से थोड़ा पहले आगे रुका हूं खरकोद्दा गाउं की है मैंने पार और टाइम हो रहे बाई अलमोस सुवा के चार बजने वाले हैं और शाम के शाड़े साथ बज़े चले थे हम और अब भी तक न हमने 428 किलो मेटर सफर कर लिया वादता है और अभी हलकी हलकी भाई भूक लग रही है तो यहां होटल दीका सोच रहे हैं मैंगा यही खाना ख कर लेंगे क्योंकि अब थकान मैसूस हो रही है तो दोस्तों यहां गया हमारा खाना आज हमने बाई दाल अरर की ओडर करी थी खाने के लिए और साथ में लस्सी तो चलिए करते हैं बाई खाना शुरू तो नेक्स्ट मेल निंग गुड मॉर्निंग गाईस गुड मॉर्निं गुड मॉर्निंग फ्रॉम हपपुड बाई शोके उठ गया सुबा के बजरे हैं बाई टाइम ऑल्मुष्ट ग्यारा हो गया है उठका हम दस वजे केते हैं लेकिन फ्रेश बगरा होना फिर यहां पानी बगरा दानी ना ने दोने के लिए आत्मों दोके काम चला लिया मैं बाई आगे नाएंगे कहीं और धूप इतनी तेज होगी नहीं अंदर गर्मी इसकदर पड़ रही है बाई लू पड़ रही है पूरी श्रीर इतना गरम हुआ पड़ा है अभी तो बाई मैं का सोच रहे हैं यहां से मैं का निकलते हैं अब सफर यहां से आगे के लिए शु अब यहां से रस्ता मेरट से हपूर रोड आए बास मैं उसको उस्ताद को बोलके आता हूं कि बाई चलो बुल निकलते हैं आके के लिए फिर आके कहीं अलीगड के आसपास देखेंगे भी वोटल पर रुके नाएंगे दोएंगे वहीं खाना भी खाएंगे चलिए लेट ह अब यहां रहा भाई लेट होगे और बोट टैम लगा दी हमने चलते हैं पर ठीक है स्टार्ट शूड कर लो फिर बाई यह बाई की गाड़ी लगना हुजा रहा है आप भी साथ ही चल पड़ो हमारे हमारे पास आया था पहले बोले हम बोलते हैं बाई हमारे को लगना और दो तो दोस्तो अब भी आगे पहुंच किए भाई हम यह है बुलंद शेर यहां चौक है जहां पार यहां से अंदर सिटी को जा रहा है रस्ता हमने जाना यहां से सिद्धा तो यहां रुके थे हम चौक के पास बोल्ड रिंग लेने के लिए भाई तर्मी बहुत है तो भाई भी साथ में ही रुक गया स्वान्नू को बेज़ाय मैंने लेने अब चलते हैं अग्गे अलीगड वाली साइड को जाना है हमने यहां से देखो यह मैं चौक सिद्धा खुर्जा वाली साइड एको खुर्जा बलंद शेर और दिल्ली चलिए बाई परना भी ले ले आजा फिर तो भाई अलीगड आगे पहुंच गे वे महलीगड से पहले एक होटल है होटल राजपुताना तो भाई अभी जाके नाने-दोने जा रहे हैं और समान ले लिया जो अपनी एसेंशल चीजे हैं और करमी इतनी है भई पूछो मताब अब जाके पर पहले हाफट जाके ना लेते हैं फ्रेश बिद्स लेंट करेंगे ऩाइब लेट हो जाएंगे खाना खाने के लिए उसके बाद आप से बाचित करता हूं हूं इसके अंदर मोटर से पानी चलाया वा तो चलिए यह आपको मैं दिखाना चाता था भी कई होटलों में बना होता है यह स्पेशल ड्राइबरों के लिए बनाया होता है इसमें बड़ी अमस्त घंडा पानी है अभी से इनाते हैं जी लॉकर लियो गाड़ी है ना आजा चलिए जी भाई खाना खा लिया अब सुरी खाना खाने जाना है ना अली ऐसा बोलना था कई अर्मिश्ठी को यती बोलने में तो तीन बजगे मारको भड़ती ही होगे बल्कि अब जाके खाना खाएंगे बाई ना दोली अब कोई टेंशन नहीं अब जाके फटा फट जाते हैं खाना खाते हैं उसके बाद फिर मैंने आपसे बात भी पूछनी थी पहले खाना खा लेता हूं उसके बाद आपसे वह ब पतना जाने के लिए बेस्ट रूट कौन सा रहेगा तो प्लीज कमेंट करके बतादा हूँ जो इस को चलते हैं भी बिहार वाली सथ को मैं तो पहली बार जा रहा हूं पतना वाली सयद झाल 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 झाल